Hello Jharkhand, welcome to Learners Education. आज हम लोग बात करने वाले हैं Jharkhand gk का प्रैक्टिस सेट नंबर 24, जहां पे भी प्रमुख राजवंश चल रहा है। देखिए, प्रमुख राजवंश के बाद आपको देखने को मिलेगा Jharkhand विद्रोह और स्वतंत्रता आंदोलन में भी Jharkhand का क्या भागीदारी था, सब आपको मिल जाएगा, टेंशन ज़्यादा मत लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा, वहाँ पे चैनल करने में सर्च कर लीजिएगा। बहुत लोगों को प्रॉब्लम होती है चैनल ज्वाइन करने में, तो जल्दी से सर्च कर लीजिएगा वहाँ से और ज्वाइन कीजिए पीडीएफ और क्विज के लिए जल्दी जल्दी। तो चलिए शुरू करते हैं प्रमुख राजवंश आज Jharkhand gk का प्रैक्टिस सेट नंबर 24। आप लोग भी आंसर देने के साथ में कोशिश किया कीजिएगा, ज़्यादा टाइम यहाँ पे वेस्ट नहीं करेंगे, टाइम को बचाना है। हजारीबाग और गया के बीच पंद्रहवीं शताब्दी में बात किया जा रहा है कि किस राज्य की स्थापना हुई था, सिंहभूम, पंचेत, रोहतासगढ़ या फिर खड़गडीहा। क्या इसका आंसर होना चाहिए? आप भी साथ में आंसर देने की कोशिश कीजिए, बस मन में सोच लीजिए कि आंसर होगा, ज़्यादा टाइम पास नहीं करना है। आंसर होगा खड़गडीहा। क्या होगा? खड़गडीहा जो है वह प्लेस था जो कि पंद्रह पंद्रहवीं शताब्दी में हजारीबाग और गया के बीच में इसकी स्थापना हुई थी। क्वेश्चन टू देखते हैं। देखिए बहुत सारा क्वेश्चन वन लाइन टाइप से आएगा, तो फटाफट हम लोग देखेंगे, जहां जरूरत पड़ेगा वहां पे भर भर के इन्फॉर्मेशन दूंगा। खड़गडीहा राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है? हंसराज देव, नृपेंद्र सिंह, चंदन सिंह या फिर कुशान, यहाँ पे कुशान नहीं कुणाल होगा, कुणाल प्रताप सिंह। तो क्या होना चाहिए? तो इसका आंसर होगा नृपेंद्र सिंह। तो नृपेंद्र सिंह आप लोगों को देखने को मिलेगा जो वहाँ से खड़गडीहा राज्य के संस्थापक थे। खड़गडीहा भी देखने को मिलेगा, गिरिडीह वगैरह क्षेत्र में मिलता है। और गिरिडीह में इंपॉर्टेंट याद रख लीजिएगा, गिरिडीह में दो चीज़, एक त्रिकुटा पर्वत भी यहीं पे है और गिरिडीह में झारखंड धाम भी है ना, झारखंड धाम भी गिरिडीह है, ध्यान दीजिएगा, बाबा धाम और झारखंड धाम दोनों अलग अलग है, तो इसको याद रखिएगा। बाकी गिरिडीह में पारसनाथ टेम्पल भी आपको बताया था, गिरिडीह में पारसनाथ टेम्पल है जिसकी ऊंचाई तेरह सौ पैंसठ मीटर है। यहाँ पे इसको समेत शिखर जी के नाम से आप लोग जानते हैं। चार चार तीन एक फीट इसका हाइट है, अगर हाइट में पूछें तो पहाड़ी का, ठीक है। जैन धर्म गुरु, जो जैन धर्म के जो तीर्थकर थे, तेईसवें तीर्थकर पारसनाथ, उनसे रिलेटेड है। पंचेत राज्य किस क्षेत्र में स्थापित था? पहले पंचेत के बारे में थोड़ा सा याद रख लीजिएगा। पंचेत राज्य किस क्षेत्र में स्थापित था? ढालभूम, मानभूम, गढ़वा या फिर सिंहभूम। तो पंचेत राज्य किस क्षेत्र में स्थापित था बताया जाए, पंचेत राज्य किस क्षेत्र में स्थापित था? तो इसका आंसर देखने को मिलेगा आपको मानभूम। आंसर नंबर अब हो गया आपका बी, मानभूम में देखने को मिलेगा पंचेत राज्य। ऐसे पंचेत वगैरह जब वर्ड आता है थोड़ा सा क्लियर कर लीजिए। पंचेत आपको ना डैम भी देखने को मिलेगा, जो पंचेत है आप लोग को डैम भी देखने को मिलता है। तो पंचेत है दामोदर रिवर पे, धनबाद में देखने को मिलेगा ना पंचेत, कहाँ पे है अभी वर्तमान में स्थिति इसका? धनबाद में है। और धनबाद में ही पंचेत है दामोदर रिवर पे। और धनबाद में एक और है मैथन डैम है, मैथन डैम है वो बराकर रिवर पे है ना, तो थोड़ा सा इसको याद रख सकते हैं सारा चीज़ क्लियर। पंचेत क्या हो गया? मानभूम। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न में से किस राजा का संबंध पंचेत राज्य से था? अमित लाल, अनिल लाल, सुनील लाल या फिर मोहित लाल। कौन वह राजा थे जिनका संबंध पंचत पंचेत राज्य से था? तो देखिए पंचेत राज्य से रिलेटेड राजा थे अमित लाल। कौन थे? अमित लाल जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फाइव, पंचेत राज्य का चिन्ह इनमें से क्या था? पंचेत राज्य राज्य होता है, सबका चिन्ह होता है, जैसे Jharkhand है उसमें अभी देखने को मिलेगा।
तो Jharkhand क्या है, तो मतलब पंचेत राज्य का चिन्ह क्या था, तो इसका चिन्ह होगा आंसर कपिला गाय की पूंछ, कपिला गाय की पूंछ होगा। मन में आंसर देते रहिए कि आंसर होगा। निम्न में से किस स्थान पर सी वंश का प्रभुत्व था? निम्न में से किस स्थान पर सी वंश का प्रभुत्व था? पंचेत, सीभूम, रामगढ़ या फिर हजारीबाग। क्या आंसर होना चाहिए? तो निम्न में से किस स्थान पर सी वंश का प्रभुत्व था? पंचेत, सीभूम, रामगढ़, हजारीबाग। फिर से बोलता हूँ, जिसको जिनको मन होगा अपना लाइव क्लास में भी आंसर देने की कोशिश किया कीजिएगा। तो देखिए इसका आंसर आपका होगा सीभूम क्षेत्र। सीभूम क्षेत्र पर टिक लगा लीजिए, यहीं पे सी वंश का प्रभुत्व ज़्यादा देखने को मिला था। प्रभुत्व का मतलब ही होता है कि वहाँ पे उन लोग डोमिनेट कर रहा है। निम्न में से किसने सीभूम को पोरहाट के सी राजाओं की भूमिका है? बोल, बोला जा रहा है कि सीभूम को पोरहाट राजाओं, पोरहाट के सी राजाओं की भूमि कहा गया है। जॉन डाल्टन के द्वारा, डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर के द्वारा, डी एन मजूमदार के द्वारा या कनिंघम के द्वारा। तो बताया जाए तो देखिए वो पर्सन आपको देखने को मिलेंगे डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर। तो डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर के द्वारा सीभूम को पोरहाट के सी राजाओं की भूमि कहा गया है। जॉन डाल्टन का एक बुक है the call of Chota Nagpur, याद रख लीजिएगा। और डी एन मजूमदार का एक बुक है culture cultures and races of India ना, culture and races of India, तो इसको याद रख सकते हैं डी एन मजूमदार का। आंसर हो गया आपका W W Hunter. Next question को मूव कर लेते हैं। Singhbhum Seraikela Kharsawan through the ages पुस्तक के लेखक कौन थे? तो Singhbhum Seraikela Kharsawan through the ages पुस्तक के लेखक टिकैत उमराव सिंह, टिकैत नृपेंद्र नारायण सिंह, टिकैत जगन्नाथ सिंह या फिर टिकैत कुणाल प्रताप सिंह। क्या आंसर होना चाहिए? आंसर होगा D, Tikait Kunal Pratap Singh is the correct answer of this question. तो चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। क्वेश्चन नाइन आता है, पोरहाट राज्य के संस्थापक कौन थे? बताइए। काशीनाथ सिंह, टिकैत द कुणाल प्रताप सिंह, दर्प नारायण सिंह या फिर अर्जुन सिंह। पोरहाट राज्य के संस्थापक के बारे में बात किया जा रहा है। क्या आंसर होना चाहिए? ये आंसर होना चाहिए आपको काशीनाथ सिंह। अभी मैं चर्चा करूंगा सी वंश के बारे में, अगला स्लाइड आने दीजिए, टेंशन ना लीजिए। किस वंशीय शासक ने पौरा देवी को अपने राज्य की अधिष्ठात्री देवी के रूप में स्थापित किया था? अधिष्ठात्री देवी के रूप में पौरा देवी को स्थापित करने वाला वह शासक कौन था? सी वंशीय शासक के बारे में बात किया जा रहा है। काशीनाथ सिंह, काशीनाथ, काशीराम सिंह, अच्युत सिंह या फिर दर्प नारायण सिंह। तो देखिए इसका आंसर आपका हो जाएगा अच्युत सिंह। तो अच्युत सिंह जो थे इसे पौरा देवी को अधिशास्त्री अधिशास्त्री देवी के रूप में जो है से स्थापित किया था, याद रख लीजिएगा। बाकी मैं अभी चर्चा कर रहा था सिंह वंश का, तो सिंह वंश का दो को शाखा था। एक शाखा का संस्थापक थे काशीनाथ सिंह और दूसरा जो शाखा था उसका दर्प नारायण सिंह थे। तो कभी कभी क्वेश्चन ऐसे ही पूछ देता है कि सिंह वंश के जो दूसरी शाखा था उसके संस्थापक कौन थे, तो दर्प नारायण सिंह और पहली शाखा का काशीनाथ सिंह। तो आंसर ऐसे पूछे तो याद रख लीजिएगा। <laughs> इतना शोर मचाते जाते हैं। किस सिंह वंशीय शासक के अत्याचार के फलस्वरूप भूइया विद्रोह शुरू हुआ था? बोला जा रहा है कि सिंह वंश का एक शासक था जिसकी अत्याचार की सीमा की प्रकाष्ठा को पार कर रहा था, तो उसके स्वरूप भूइया विद्रोह शुरू हो गया था। तो कौन थे? अर्जुन सिंह, अच्युत सिंह, अजीत सिंह या फिर जगन्नाथ सिंह। कौन थे? तो देखिए वो पर्सन थे आपके जगन्नाथ सिंह। तो जगन्नाथ सिंह का आतंक इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि अंततः जो है से भूइया विद्रोह शुरू हो चुका था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस राजवंश को नरबलि प्रथा का समर्थक कहा जाता है? तो बोला जाता है किस राजवंश जो है नरबलि प्रथा को समर्थन देते थे। नरबलि क्या होता है? नर मतलब होता है पुरुष, बलि मतलब बलि चढ़ा देना। ओके, तो समझे, तो उसको प्रथा का समर्थक किनको बोला जाता है? सिंहभूम, ढाल वंश, रक्साल वंश या फिर मान वंश। तो इसका आंसर होगा ढाल वंश। ढाल वंश के जो राजवंश में देखा जाता है कि नरबलि का प्रथा प्रचलित था। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रख सकते हैं यहाँ से कि ढाल वंश जो था ये झारखंड में अंग्रेजों के खिलाफ पहला विद्रोह था। सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सतहत्तर तक चला था, सॉरी सत्रह सौ सड़सठ से सतहत्तर के बीच में यह ढाल विद्रोह आप लोग को देखने को मिलेगा। और ये जो था से जगन्नाथ ढाल के नेतृत्व में शुरू हुआ था। अंग्रेजों का प्रथम बार झारखंड में प्रवेश सिंहभूम मानभूम क्षेत्र से हुआ था सत्रह सौ पैंसठ में। ये आंसर हो गया ढाल वंश। ढाल विद्रोह याद रख लीजिएगा, भारत झारखंड में अंग्रेजों के खिलाफ पहला विद्रोह माना जाता है। किसके अनुसार ढाल, ढाल नहीं ढाल है, किसके अनुसार ढाल वंश की स्थापना ब्राह्मण कन्या से उत्पन्न बालक द्वारा किया गया था? बताइए कौन थे पर्सन जो बोले थे कि ढाल वंश की जो स्थापना है वो ब्राह्मण कन्या से उत्पन्न जो है बालक द्वारा किया गया है? हंटर, एसी रॉय, बोरमैन या फिर वेंगलर। क्या आंसर होना चाहिए? तो आंसर इसका होना चाहिए आपका बेंगलर। तो बेंगलर वो पर्सन थे जो बोले थे कि ढाल वंश की स्थापना ब्राह्मण कन्या से उत्पन्न बालक के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन फोर्टीन देखते हैं। इल्तुतमिश और बलबन, पता है आप लोग को मुमलुक डायनेस्टी अगर पढ़े हैं ना, जिसको गुलाम वंश के नाम से जानते हैं आप लोग, ठीक है। तो याद है ना आपको, कल सुबह, आज सुबह ही बताया था, संडे टेस्ट आप कराया था जीके का, उसमें मैं झारखंड का स्टेनोग्राफर का एग्जाम हुआ था दो हज़ार पंद्रह में, तो उसको डिस्कस किया था, जरूर जाके देखिएगा, बहुत फायदा होगा। प्रीवियस ईयर जरूर देखा कीजिए। तो इल्तुतमिश और बलबन के जो शासनकाल में छोटा नागपुर खास का शासक कौन थे? तो आंसर हो जाएगा हरिकर्ण। क्या होगा? हरिकर्ण। बाकी बलबन वगैरह के बारे में याद देखिए, नौरोज एक सुने हैं फेस्टिवल नौरोज, तो वह बलबन के द्वारा शुरू किया गया था। और बाकी, आ, बाकी थोड़ा सा ऑर्डर याद रख लीजिएगा, स्टेटिक पर्सन में ज़्यादा क्या घुसे। पहला था गुलाम वंश, सुबह में बताया था, खिलजी, तुगलक, उसके बाद सैयद और उसके बाद लोधी। तो इसको थोड़ा सा ऑर्डर याद रख लीजिएगा ना। चलिए, गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोधी, ये ऑर्डर है। क्वेश्चन फिफ्टीन देखते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति डैश ने तेरह सौ दस ईस्वी में छोटा नागपुर पर आक्रमण कर कर वसूली की थी। कर वसूली की थी मतलब टैक्स लिया था। तो अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति कौन है? अलाउद्दीन खिलजी पता है ना? अलाउद्दीन खिलजी को जैसे अपने आप को सिकंदर सानी बोलता था, यानी कि दूसरा सिकंदर बोलता था अपने आप को, समझ गए। तो कौन सा सेनापति जो कि तेरह दस में छोटा नागपुर पर आक्रमण कर कर वसूल किया था? मलिक कपूर, मलिक छज्जू, मलिक मियाँ या फिर मलिक अहसन। इसका आंसर मलिक छज्जू होगा। मलिक छज्जू जो है से आक्रमण किया था छोटा नागपुर पर और कर वसूल किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन सिक्सटीन देते हैं, किस वंश ने संथाल सरदारों को हराकर बीघा के किले पर अधिकार किया था? कौन था वह वंश जो कि सरदार को हराकर, संथाल के सरदार को हराकर बीघा किले पर आक्रमण करके उसको हथिया लिया था? गुलाम, खिलजी, सैयद, तुगलक। बताया जाए। इसका आंसर होगा Tughlaq, option number D. Tughlaq वंश के जो शासक लोग थे वही जो ऐसे आप लोग को देखने को मिलेगा, संथाल के सरदार को हराए थे और बीघा किले पर उसको हथिया लिया गया था। क्वेश्चन सेवेंटी देखते हैं, निम्न में से किसने सतगांव को राजधानी बनाया? सतगांव को राजधानी बनाया था बलबन, फिरोज शाह तुगलक, इल्तुतमिश या फिर अलाउद्दीन खिलजी।
देखिए जो सतगांव देखने को मिलेगा उसको बनाए थे आपको फिरोज शाह तुगलक, तुगलक डायनेस्टी से होगा। तो फिरोज शाह तुगलक जो है सतगांव को अपनी राजधानी बनाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सूर्यवंश की स्थापना गंग वंश के मंत्री डैश ने की थी। सूर्यवंश की स्थापना बताना है गंग वंश के कौन से मंत्री ने किए थे? महेंद्र, सुरेंद्र, कपिलेंद्र, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका आंसर होगा कपिलेंद्र। कपिलेंद्र के द्वारा जो है से आपको सूर्यवंश की स्थापना देखने को मिलेगा, गंग वंश के मंत्री थे। क्वेश्चन नाइनटीन आता है, कोराम्बे में किन दो राजवंशों के बीच, ये देखिए गलत हुआ है, भीषण युद्ध हुआ था, भाषण युद्ध हुआ, फनी साउंड आ रहा है, भाषण युद्ध क्या होता है, मतलब ओरल वर्बल अटैक। तो कोराम्बे में किन दो राजवंशों के बीच में भीषण युद्ध हुआ था? सी वंश, रक्सैल वंश, रक्सैल वंश, नागवंश, सी वंश, नागवंश या फिर सी वंश, मानवंश। तो आप लोग को देखने को मिलेगा। और कोराम्बे आपको लोहरदगा में देखने को मिलेगा ना, कोराम्बे याद रखिएगा लोहरदगा में देखने को मिलेगा। तो देखिए ये आंसर हो जाएगा आपका रक्सेल वंश और नागवंश। तो रक्सेल वंश आपको बताया था, आप चर्चा किया था कुछ दिन पहले, आप लोग को बहुत सारा वंश डिस्कस किया, वो पलामू क्षेत्र में था। और पलामू क्षेत्र में जब आया था तो दो भाग में बटा था, आपको पता होगा। पलामू में जो था से कुड़ेलवा में था और गढ़वा में देवगन था। तो दो प्लेस में रक्सल की दो शाखा बन गया था, एक पलामू में कुड़ेलवा में था और एक था गढ़वा में कौन था, देवगन। तो दो प्लेस याद रख सकते हैं रक्सल वंश और रक्सैल वंश और नाग वंश के बीच में ही जो है से आपको देखने को मिलता है। यह बहुत जो है से ज़बरदस्त तरह से युद्ध हुआ था तो कोराम्बे में, कोराम्बे आपको देखने को मिलेगा लोहरदगा में। ओके, और भी क्वेश्चन आया का एक और आएगा, टेंशन मत लीजिए, पहले बता दूंगा तो आंसर पता चल जाएगा। नागवंश की स्थापना बोला जाता है कि फणिमुकुट राय के द्वारा किया गया था ना। अब इन लोग मुंडा का ही एक मतलब बोल सकते हैं यह शाखा था ना नागवंश, तो यह देखिएगा फणिमुकुट रॉय के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इनमें से किसे झारखंड की हल्दी घाटी कहा जाता है? तो झारखंड की हल्दी घाटी, हल्दी घाटी प्लेस पता है कहाँ है? हल्दी घाटी में युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर में, याद है, अकबर और जो है से महाराणा प्रताप के बीच में। तो वही हल्दी घाटी हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर में युद्ध। तो हल्दी घाटी राजस्थान में देखने को मिलता है। प्लासी देखने को मिलेगा आपको वेस्ट बंगाल में। बक्सर का भी लड़ाई हुआ था वो आपको मिलेगा बक्सर बिहार में। ओके, चलिए तो सब कुछ कुछ याद रखा कीजिए, भूलना नहीं है। तो झारखंड की हल्दी घाटी कोराम्बे को कहा जाता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे भीषण युद्ध हुआ था, अभी पता है ना, यहाँ बताया ना अभी, यहाँ पे भाषण नहीं भीषण युद्ध हुआ था जबरदस्त तरह से रक्सल और नागवंश के बीच में, इसीलिए इसको क्या बोला गया था, झारखंड की हल्दी घाटी बोला जाता है कोराम्बे। अकबर महाराणा प्रताप से बहुत डरता था। चैतन्य जो चरितामृत है ना, जो चैतन्य चरितामृत एक बुक है कोराम्बे के बारे में है। या अब कोई पूछ दे कि चैतन्य जो चरितामृत है वह किसके बारे में है, तो कोराम्बे के बारे में है। तो के रचनाकार कौन थे? रविदास, कबीरदास, कृष्णदास, इनमें से कोई नहीं। कबीरदास रविदास का झूठों के डाल दिया है। आंसर होगा आपका कृष्णदास। क्या होगा? कृष्णदास। दास दास जैसा एक जैसा राइमिंग होता है ना, तो फंसाने के लिए ऐसा ऑप्शन डाल दिया जाता है। आंसर होगा आपको कृष्णदास। तो कृष्णदास जो हैं चैतन्य चरितामृत पुस्तक के लेखक हैं। चैतन्य चरितामृत पुस्तक जो है सो कोराम्बे के बारे में है।
मुगल वंश के समय पलामू में किसका शासन था? देखिए क्वेश्चन मुझे लगता है कि मैं डिस्कस कर चुका हूँ, याद है या भूल चुके हैं? तो मुगल वंश के समय पलामू में किसका शासन था? नागवंश, सिंह वंश, रक्सैल वंश या फिर मान वंश। तो देखिए यहाँ पे हो जाएगा आपका रक्सैल वंश का शासन था। मुगल वंश जब आक्रमण किया था Jharkhand में तो उसमें पलामू में रक्सैल वंश का शासक था। और अभी तुरंत बताया कि रक्सैल वंश जब पलामू इधर आया था तो दो शाखा बटा था, एक गढ़वा में गया था जो कि देवगन के नाम से है, पलामू में कुड़ेलवा ना, दो जगह पे था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है question 23, the Nagvanshi and the Cheros. बोला जा रहा है कि the Nagvanshi and the Cheros पुस्तक के लेखक कौन है? Father Hoffman, B Virottam, Camille Bulcke या फिर कनिंघम। तो बताया जाए, आंसर माइंड में ही देने की कोशिश किया कीजिए, ज़्यादा टाइम वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं बनता है। The Nagvanshi and the Cheros, तो बताइए पुस्तक कौन लिखे हैं? तो वी वीरोत्तम लिखे हैं यह बुक को। कामिल बुल्के आप लोग देखने को मिलेंगे जेवियर्स कॉलेज में, यहाँ पे एक आचार्य थे, तो वी वीरोत्तम देखने को मिलेंगे इसके। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 24, बी वीरोत्तम के अनुसार चेरो वंश का संस्थापक कौन था? अभी चेरो वंश के बारे में बहुत चर्चा हो रहा है, तो वी वीरोत्तम के अनुसार चेरो वंश का संस्थापक कौन थे? भगवत राय, मेदिनी रॉय, प्रताप राय, कुणाल राय। यहाँ पे देखने को मिलेगा चेरो डायनेस्टी के बारे में थोड़ा सा है। तो भगवत राय थे ना, भगवत राय जो थे इनको कहा जा रहा है ना कि आप लोग कुछ देर पहले मैं चर्चा किया था रक्सैल वंश के बारे में, तो रक्सैल वंश का जो बोला जा रहा है कि रक्सैल वंश जो है उसका खात्मा भगवत राय ही किए थे और उसके बाद चेरो वंश की स्थापना यहाँ पे किए थे, तो इसको याद रख सकते हैं भगवत राय। बाकी मेदिनी राय सबसे पर... <laughs> आगे क्वेश्चन था, चलिए आंसर आपका भगवत राय हो गया। चेरो वंश का सबसे प्रसिद्ध राजा कौन था? इसीलिए मुंह से निकल जाता है। तो चेरो वंश का सबसे प्रसिद्ध जो राजा थे वह गोपाल राय थे, मेदिनी राय थे, भगवत राय थे या फिर अनंत राय थे। भगवत राय थे संस्थापक थे, आंसर होगा मेदिनी राय। सबसे प्रतापी राजा हुए थे मेदिनी राय। बाकी मेदिनी राय के बाद थोड़ा सा याद रख सकते हैं, पलामू का जो किला है, पलामू का किला जो है कोयल नदी किनारे देखने को मिलेगा ना, तो पलामू का जो किला देखने को मिलेगा तो वह कोयल नदी किनारे, तो ये जो है आपको देखने को मिलेगा मेदिनी राय बनवाए थे। और जो गोपाल राय थे वह शाहपुर का किला बनवाए थे ना, तो इसको थोड़ा सा याद रख लीजिएगा। और चेरो वंश के संस्थापक कौन थे? तो भगवत राय हो गया। आंसर क्या हो गया इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा मेदिनी रॉय। क्वेश्चन 26 देखते हैं, शेर शाह ने किसे पराजित कर राजमहल क्षेत्र पर अधिकार किया था? राजमहल क्षेत्र आपको साहेबगंज देखने को मिलता है, तो इसको याद रखिएगा। साहेबगंज में राजमहल की पहाड़ियाँ, साहेबमहल जो साहेबगंज है Jharkhand का एकमात्र ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ से गंगा नदी होकर गुजरती है। गंगा नदी टोटल भारत के 5 राज्यों से गुजरती है। राजमहल क्षेत्र में याद रखिएगा ब्लैक सॉइल पड़ता है ना, वहाँ पे ब्लैक सॉइल ज़्यादा वहाँ पे पड़ता है। तो चलिए आंसर क्या होना चाहिए? शेरशाह ने किसे पराजित कर राजमहल क्षेत्र पर अधिकार किया था? भीमकर्ण, मेदिनी रॉय, हुमायूं या फिर इब्राहिम शाह? क्या होना चाहिए? तो देखिए इसका आंसर होगा आपका हुमायूं। हुमायूं को पराजित करके जो है से आपको राजमहल क्षेत्र पर अधिकार किया था शेरशाह। शेरशाह शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच का आपको याद है ना वार ऑफ चौसा, चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस में बहुत फेमस है ना, इसको याद रख सकते हैं।
चलिए बाकी देख लीजिए भीमकर्ण वगैरह आपको ये नाग जो थे आपको नागवंश के ही राजा थे, और भीमकर्ण वही था। कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन वंश ने कर्ण की उपाधि धारण किया था, तो वो, वो था नागवंशी था। ओके, और नागवंश में पहला टाइम जो उपाधि धारण किए थे वो भीमकर्ण ही थे। बाकी सारा आप लोग चल, चलते जाता आ रहा था राय राय टाइप से, लेकिन भीमकर्ण जो है से कर्ण की उपाधि धारण किए थे। तो ऐसा भी क्वेश्चन कभी कभी आता है, आंसर हुमायूं हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है टकोरॉय की लड़ाई। टकोरॉय की लड़ाई देखने को मिलेगा आपको पंद्रह सौ पचहत्तर के आसपास हुआ था। तो वजह किसके बीच हुआ था? शेरशाह हुमायूं, हुमायूं महारथ चेरो या फिर शेर खां, शेरशाह या फिर मेदिनी रॉय या फिर अब्दुल रहीम खाने खाना या फिर जुनैद करानी। आंसर इसका डी होगा। अब अब्दुल रहीम खाने खाना और जुनैद करानी के बीच में टकोराई की लड़ाई हुआ था। उड़ीसा साइड में देखने को मिलता है, तो थोड़ा सा रिलेशन रहता है Jharkhand का भी। तो अब्दुल रहीम खाने खाना, तो जुनैद करानी, सब क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है मुगल आक्रमण के समय नागवंश का शासक कौन था? मुगल आक्रमण के समय नागवंश का शासक कौन था? मधुकर शाह, करम शाह, भगवत रॉय या फिर अनंत रॉय। चलिए बताइए। देखिए इसका होगा मधुकर शाह ना। तो मधुकर शाह जो थे से मुगल आक्रमण के समय नागवंश के शासक थे। यही ट्वेंटी एट क्वेश्चन थे, आज जल्दी जल्दी मैं डिस्कस किया। I hope कि कुछ कुछ जरूर आपने सीखा होगा। तो चलिए आज तो बहुत सारा क्वेश्चन होता क्या है ना कि जैसे कि मान लेते हैं कि अब ऐसे जीके डिस्कस करता हूँ जैसे बहुत सारा इन्फॉर्मेशन अगर प्रोवाइड करना होता है करा देता हूँ, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन ही था कि एक से दूसरा क्वेश्चन अगला क्वेश्चन पिछले से रिलेटेड था, इसीलिए मैं अलग एक ही स्लाइड में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आज नहीं दिया। ओके, तो चलिए फिर वेट कीजिएगा। और आप लोग का डिमांड जो था आप लोग का विद्रोह वगैरह के बारे में, तो सारा चीज़ देखिए जल्दी जल्दी मिल जाएगा, टेंशन मत लीजिए। संडे का टेस्ट जरूर देखिएगा, बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। और मैं आपको देखिए डायरेक्ट बताता नहीं हूँ, बट जो संडे को मैं टेस्ट कराता हूँ और प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चन का प्रैक्टिस होता है अलग अलग एग्जाम का। जैसे पिछला बार मैं आपका एन एम का एग्जाम का कराया था, अभी अभी एस टी का करवा दिया, मैं कभी जे पी सी करवा दूंगा। प्रीवियस ईयर जरूर पढ़ा कीजिए। और किसी भी एक पार्टिकुलर JSSC बोर्ड है तो उसका कोई भी एग्जाम हो, चाहे एन एम का एग्जाम हुआ हो, एस टी का एग्जाम हुआ हो, एस आई का हुआ हो, किसी का हुआ हो, जे पी एस सी हो, सब जो है से आप लोग को Jharkhand में देख लेना है, ठीक है, उसको देख के जाना है। मैं तो सोच रहा हूँ कि सारा प्रीवियस ईयर का एक सीरीज ही शुरू कर दूँ, सिर्फ प्रीवियस ईयर का, ठीक है, प्रीवियस ईयर का दो या तीन दिन में लाऊँ, पचास पचास क्वेश्चन डिस्कस कर दूँ, तो ऐसे अच्छा रहेगा। तो चलिए बाकी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पढ़ाई लिखाई में व्यस्त रहें। तो क्या चाहिए पचास पचास वीडियो का तीन चार दिन के मतलब इंटरवल पे प्रीवियस ईयर शुरू किया जाए, या फिर वैसे जो चल रहा है संडे को वैसे ही चलने दिया जाए। तो चलिए फिर देखते हैं, आप लोग का जैसा डिमांड होगा बताइएगा। तो स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पढ़ाई लिखाई में व्यस्त रहें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे भारत।